नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं NHPC लिमिटेड स्टॉक के बारे में। सो गाइस, NHPC का पिछले टाइम ही Q1 का रिजल्ट ऑलरेडी जारी हो चुका था, उसके बावजूद इस स्टॉक पर लोअर सर्किट आखिरकार क्यों देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ दोस्तों कंपनी ने डिविडेंड की भी अनाउंसमेंट पिछले टाइम ही कर दी है। तो फिलहाल अभी दोस्तों कंपनी कितना डिविडेंड पे आउट कर रही है, साथ ही साथ दोस्तों कंपनी के टारगेट्स क्या होने वाले हैं और अभी हमें कितना दोस्तों वर्तमान में दोस्तों इंतजार करना चाहिए या इसी प्राइस पॉइंट पे दोस्तों फ्रेश बाइंग कर लेनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों अभी इस स्टॉक की प्राइस दोस्तों सत्तानवे रुपये चौहत्तर पैसे पर लास्ट सेशन की क्लोजिंग रही, काफ़ी गिरावट की क्लोजिंग रही है क्योंकि दोस्तों लास्ट सेशन पर दोस्तों सत्तानवे रुपये चालीस पैसे तक भी हमें गिरावट नजर आई है। अब इस गिरावट पर दोस्तों कहीं ना कहीं एक ऑपरेटर्स का ट्रेप भी नजर आ सकता है और कहीं ना कहीं मार्केट की एक्चुअल गिरावट भी। अब ऐसा मैं क्यों बता रहा हूँ दोस्तों आगे चलकर पता चलने वाला है, पर कहीं ना कहीं इस स्टॉक के लास्ट पांच सेशन पर अगर हम बात कर ले तो पिछले पांच सेशन पर इस स्टॉक ने टॉप प्राइस जो ऐड की है एक सौ एक रुपये छः पैसे। अब इस स्टॉक की बावन सप्ताह की जो उच्चतम प्राइस रहने वाली है एक सौ अट्ठारह रुपये चालीस पैसे, जो अभी कहीं ना कहीं दोस्तों लास्ट एक महीने के अंदर इस स्टॉक ने न्यू फ्रेश प्राइस ऐड की है जो लगभग पंद्रह जुलाई के आसपास रहने वाली है। अब इस प्राइस पॉइंट से दोस्तों अगर हम इस लेवल के अगर डेटा को अगर रीड करते हैं तो कंपनी ने साढ़े पंद्रह प्रतिशत से ज़्यादा का नेगेटिव रिटर्न पे किया है, यानी कि गिरावट हमें फेस करनी पड़ी है पंद्रह जुलाई से नौ अगस्त के बीच में। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आंकड़े जो है चौंका देने वाले नजर आ रहे हैं, क्योंकि दोस्तों कंपनी के जो रिजल्ट आए हैं दोस्तों हाल ही के अंदर जो क्यू वन के काफ़ी शानदार रिजल्ट निकल के आए हैं, क्योंकि कंपनी ने क्यू वन के रिजल्ट का जो परफॉर्मेंस निकल के आया है दोस्तों प्रॉफिट यहाँ पे ग्यारह सौ आठ करोड़ का निकल के आया है, जो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है, शानदार प्रॉफिट रहने वाला है। क्योंकि कंपनी की जो अभी हाल ही में दोस्तों डिविडेंड की जो अनाउंसमेंट भी ऑलरेडी हो चुकी है कि कंपनी दोस्तों पचास पैसे का डिविडेंड फाइनल कर चुकी है और कंपनी की एक्स डेट होने वाली है दोस्तों बारह अगस्त। तो दोस्तों आज दस अगस्त ऑलरेडी हो चुकी है, बारह अगस्त दोस्तों कंपनी की एक्स डेट ऑलरेडी जारी हो चुकी है। काफ़ी अच्छा कंपनी ने इन्वेस्टमेंट ये जो अनाउंसमेंट किया है और कंपनी का शानदार परफॉर्मेंस निकल के भी आ रहा है। पर कहीं ना कहीं दोस्तों अभी के टाइम इस स्टॉक पर एक्सपर्ट की जो राय निकल के आ रही है वो चौंका देने वाली है। अब यहाँ पे दोस्तों आज जो अपडेट निकल के आई है दोस्तों हिंदुस्तान की तरफ से, तो इस, तो इस अपडेट में अगर हम चेक करें तो कहीं ना कहीं सैंतालीस प्रतिशत टूट सकता है ये पावर शेयर, लगातार गिर रहा है भाव। एक्सपर्ट बोल रहे हैं सत्तर के नीचे जा सकता है भाव बेच दो। अभी के टाइम घरेलू ब्रोकरेज फर्म कोटक के इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज ने हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर कंपनी पर अड़सठ रुपए का टारगेट प्राइस तय करते हुए दोस्तों सेलिंग रेटिंग यहाँ पे बरकरार रखी है। अभी के टाइम NHPC के लिए कहीं ना कहीं अभी जो देखने को मिल रहा है कि जून तिमाही में मिक्स्ड परफॉर्मेंस के बाद एनएचपी के शेयर दोस्तों अगर देखा जाए तो गिरावट नजर आई है। घरेलू brokerage firm Kotak institutional equities ने hydro electric power company NHPC पर अड़सठ रुपए का प्राइस टारगेट तय करते हुए सेलिंग रेट बनाई है। अब गुरुवार का इंट्राडे हाई प्राइस दोस्तों सौ रुपये चालीस पैसे से दोस्तों सैंतालीस प्रतिशत की गिरावट दिखाता था। पर बता दें कि हाल ही में सप्ताह में दोस्तों जो गिरावट भी देखी गई है, वर्तमान में दोस्तों यह शेयर एक सौ अट्ठारह रुपये के हालिया शिखर से सोलह प्रतिशत छूट पर कारोबार कर रहा है। पर एलआईसी के पास दोस्तों इस कंपनी के काफ़ी बड़ी क्वांटिटी पर शेयर हैं, जो अड़तीस करोड़ पचपन लाख पचानवे हज़ार पंद्रह शेयर अभी वर्तमान में दोस्तों एलआईसी के पास इस कंपनी की जो शेयर है वो खरीदे हुए हैं। क्या है डिटेल, तो इस पर अगर हम चर्चा करें तो ब्रोकरेज के अनुसार NHPC ने चौबीस बिलियन का स्टैंड अलोन रेवेन्यू वर्ष दर वर्ष छः प्रतिशत की गिरावट और तिमाही दर तिमाही की अगर हम बात करें तो छियालीस प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है। सालाना तौर पर गिरावट दर्ज होगी, पर दोस्तों रिजल्ट्स के तौर पर अगर हम बात करें तिमाही दर तिमाही पर तो छियालीस प्रतिशत की पॉजिटिव तेजी रही है, वृद्धि रही है। बारह दशमलव आठ बिलियन का ईबीटा वर्ष दर वर्ष की हम बात करें तो आठ प्रतिशत की जो गिरावट है कमी की सूचना रहने वाली है। तिहत्तर फीसदी तिमाही दर तिमाही यहाँ पे प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कोटक ने नोट में किया कि NHPC की रिसिप्ट जून 2024 तक दोस्तों छियालीस अरब रुपए थी, जो सालाना आधार पर इकतीस प्रतिशत कम है और सत्रह तिमाही दर तिमाही अधिक होने वाली है। यानी कि रिजल्ट के अंदर तो कंपनी का परफॉर्मेंस शानदार निकल के आ रहा है, पर कंपनी का सालाना तौर पर अगर हम चेक करें तो कहीं ना कहीं कंपनी का जो डेटा है वो कमज़ोर रहने वाला है, क्योंकि कंपनी का हाल ही में दोस्तों जो डेटा कलेक्ट हुआ है तो उसमें देखने को मिल रहा है कि मार्च 2023 तक कंपनी की जो सेल्स नजर आ रही थी दस हज़ार छह सौ सात करोड़ की, वो सेल दोस्तों अब गिरकर मार्च 2024 के अंदर हम चर्चा करें तो नौ हज़ार छह सौ बत्तीस करोड़ की कंपनी की जो सेल्स है वो आई है और कंपनी के दोस्तों जो प्रॉफिट्स थे वो भी ऑलरेडी गिर चुके हैं। चार हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ से कंपनी का जो सालाना प्रॉफिट गिरकर दोस्तों हाल वर्तमान जो मार्च 2024 तक का जो डेटा निकल के आया तो उसके अंदर 4028 करोड़ का कंपनी का नेट प्रॉफिट निकल के आया, यानी कि ऑल ओवर कंपनी का प्रॉफिट पर भी गिरावट है। और वर्तमान डेटा के अनुसार कहीं ना कहीं कंपनी के दोस्तों सेल्स भले ही गिर रही है पर कंपनी के प्रॉफिट इंक्रीज हो रहे हैं। तो उसका मोटा रीजन यहाँ पे निकल के आ रहा है कि कंपनी का जो एक्सपेंस है वो एक बार फिर से मेंटेन हो रहा है, तो इसके लिए कहीं ना कहीं कंपनी आगे चलकर प्रॉफिटेबल जो डेटा है वो इंक्रीज कर सकती है। कंपनी भी की दोस्तों अभी के टाइम इक्विटी पर रिटर्न दस प्रतिशत का निकल के आ रहा है, जो काफ़ी शानदार निकल के आ रहा है। स्टॉक्स प्राइस सी ए जी आर पिचानवे फीसदी की रहने वाली है, पर कंपनी की प्रॉफिट की ग्रोथ में दोस्तों गिरावट एक्चुअल देखने को मिल भी चुकी है। सेल्स की ग्रोथ भी दोस्तों डाउन हो चुकी है। पर अभी कंपनी में दोस्तों चार्ट पैटर्न की खासकर हम चर्चा करें तो कंपनी का जो चार्ट पैटर्न है वो भी दोस्तों काफ़ी कमज़ोर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि दोस्तों अड़तीस दशमलव बेहतर अंकों पे दोस्तों कंपनी का जो चार्ट है वो कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं नेगेटिव सिग्नल की तरफ मार्केट तेजी से बढ़ रहा है। और जो एक्सपर्ट ने जो टारगेट सजेस्ट की है अड़सठ रुपये के आसपास, तो वो दोस्तों टारगेट अभी का ऑलमोस्ट यहाँ पे हम रख सकते हैं कि बहत्तर रुपये तक दोस्तों टारगेट यहाँ पे डाउनफॉल में जा सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं सबसे नेगेटिव रीजन यहाँ पे निकल के आ रहा है कि दोस्तों इस लेवल प्राइस पॉइंट पे दोस्तों जो गिरावट हमें नजर आई है तो इस लेवल से दोस्तों इस लेवल मार्केट ऑलरेडी इंक्रीज हो चुकी है, सॉरी गिर चुका है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों टारगेट यहाँ पे सच में नजर आ सकते हैं इस लेवल प्राइस पॉइंट पर। अगर इतना ना गिरेगा दोस्तों तो लगभग दोस्तों अस्सी रुपए के आसपास तो ऑलरेडी इस स्टॉक पे गिरावट जो देखने को मिलने की जो चांसेस थे वो देखने को नजर आए, क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं इस स्टॉक पे जो उतार चढ़ाव थे वो भी हमें नजर आए। पर अभी वर्तमान में इस स्टॉक की प्राइस काफ़ी शानदार निकल के आ रही है, तो पैनिक वाली सिचुएशन थोड़ी कम है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक ऑपरेटर्स का ट्रैप इस वजह से बन सकता है। मैंने इसीलिए आप लोगों को बताया था कि अस्सी रुपये तक हम टारगेट मान सकते हैं कि इस स्टॉक में अस्सी रुपये तक गिरावट हो सकती है, पर जिस प्रकार एक्सपर्ट की राय जो देखने को मिल रही है कि अड़सठ रुपये तक गिरावट आ सकती है, तो थोड़ा सा वो चीज़ नामुमकिन सी नजर आ सकती है। तो पैनिक वाली सिचुएशन से दोस्तों आप थोड़ा सा बाहर निकल के रहिए। उसका रीजन रहेगा कि क्योंकि दोस्तों कंपनी पीएसयू स्टॉक के अंडर आ रही है, इसके अंदर कारोबार कर रही है, तो हमें दोस्तों उस पैनिक सिचुएशन पे जाना नहीं है। क्योंकि दोस्तों मार्केट में अगर कंपनी अगर ओवर सोल्ड जोन को अगर क्रॉस करती है तो मार्केट में दोस्तों अचानक वापस तेजी इंक्रीज होने की जो चांसेस है वो बढ़ती हुई नजर आ जाएगी। क्योंकि दोस्तों तभी मार्केट में जो तेजी है नजर आती है जब मार्केट में ओवरसोल्ड जोन अगर क्रॉस हो जाता है और लिमिट से अधिक सेल हो जाती है तो फ्रेश बायर्स दोस्तों वापस मार्केट में एंट्री करते हैं। फ्रेश जो रिटेलर्स हैं वो मार्केट में लो प्राइस पर बाय करने के लिए एंट्री करते हैं और तभी मार्केट में दोस्तों बाय बैक कंटिन्यूसली देखने को नजर आ जाता है। तो ये चीज़ें दोस्तों अभी के लिए काफ़ी ज़्यादा जो पैनिक वाली सिचुएशन को क्रिएट कर सकती है कंपनी। ऑलरेडी दोस्तों मैंने आप लोग एक बार फिर से बता दूं कि कंपनी दोस्तों फाइनल जो डिविडेंड है वो 50 पैसे का जारी कर चुकी है और कंपनी की एक्स डेट होने वाली है दोस्तों 12 अगस्त, जो जल्द ही नजर आने वाली है। फिलहाल दोस्तों कंपनी की बल्क डील अभी हुई नहीं है, तो फिलहाल दोस्तों ये चीज़ें अभी वर्तमान डेटा के अनुसार अनअवेलेबल रहने वाली है। साथ ही साथ मंडे सेशन के लिए अगर हम बात करें तो दोस्तों मंडे सेशन पर कंपनी का डेटा फिर से लोअर सर्किट के पर जा सकता है, क्योंकि मंडे सेशन पर लोअर सर्किट का सबसे मोटा जो रीजन है वो ये देखने को मिल रहा है कि दोस्तों मार्केट पे अब ऑलरेडी तो शुक्रवार सेशन को ही दोस्तों 30 लाख शेयर सेलिंग क्वांटिटी पे लग चुके थे और पौने दस लाख शेयर दोस्तों बाइंग पर, तो दोस्तों दो गुना दोस्तों सेलर्स नजर आ रहे हैं। तो इसका मतलब दोस्तों मंडे सेशन को फिर से लोअर सर्किट हमें फेस करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें अभी के टाइम डेटाबेस के अनुसार देखने को मिल रही है। जिस प्रकार का प्री ओपन मार्केट डेटा हमें नजर आ रहा था उस चीज़ से दोस्तों ये चीज़ पता चल रही है कि मंडे सेशन को फिर से लोअर सर्किट फेस करना पड़ेगा। फिलहाल भारतीय बाजारों में काफ़ी शानदार तेजी है, तो मार्केट रिकवर होने के चांसेस ज़्यादा रह सकते हैं। ओपनिंग के वक्त भले लोअर सर्किट पर क्लोजिंग के वक्त अपर सर्किट पर जाने के चांसेस डेटा रह सकता है। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक।